जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास टेंथ का 5.2 का क्वेश्चन 5 का पार्ट वन और टू। इस क्वेश्चन में हमें पूछा है कि समांतर श्रेणी में पदों की संख्या बताइए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारी पहली समांतर श्रेणी है सात, तेरह, उन्नीस और लास्ट पद है इसमें दो सौ पाँच। ओके, तो देखिए कैसे करते हैं इसको। यहाँ पर ए बराबर है सेवन, डी बराबर होगा पिछले पद में से अगले पद को माइनस कर देंगे, यानी कि तेरह माइनस सात, तो कितना मिला सिक्स। ओके, तो डी बराबर आ गया सिक्स। और यहाँ पर एल यानी कि जो अंतिम पद है, एल का मतलब अंतिम पद, मतलब कि लास्ट पद, ओके, वो है हमारा दो सौ पाँच। तो सबसे पहले यहाँ पर सूत्र लिख देंगे, ए एन बराबर A plus N minus one D, ये हमारा सूत्र है। तो यहाँ पर ए एन हो जाएगा दो सौ पाँच, ओके, ए बराबर seven plus N minus one. अब एन हमें फाइंड करना है, इसलिए यहाँ पर एन एज it is और डी है हमारा सिक्स। ओके, सभी वैल्यूज़ पुट कर दी हैं। उसके बाद दो सौ पाँच, सेवन का पक्षांतरण, तो यहाँ पर प्लस है, यहाँ माइनस, दो सौ पाँच में से सेवन माइनस किया तो हमें मिला वन नाइन एट। ओके, यहाँ पर nine sorry N minus one six. अब ये सिक्स यहाँ गुणा हो रहा है, इसका पक्षांतरण होगा तो ये भाग हो जाएगा। छः से वन नाइन एट को भाग करेंगे तो हमें मिलेगा तैंतीस, यहाँ पर एन माइनस वन। अब माइनस वन का पक्षांतरण करेंगे तो ये प्लस वन हो जाएगा। तैंतीस plus one is equal to thirty four, यानी कि एन बराबर थर्टी फोर। इस सीरीज़ में पदों की संख्या होगी थर्टी फोर। ओके, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसी का दूसरा पार्ट है, इसमें भी हमें पदों की संख्या बतानी है, तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमारी सीरीज़ है अट्ठारह, साढ़े पंद्रह, तेरह, डैश डैश और माइनस फोर्टी सेवन, यानी कि ये है लास्ट पद। ओके, तो ए बराबर है अट्ठारह, डी, डी कैसे निकालते हैं, पिछले पद में से अगले पद को माइनस करते हैं, यानी कि साढ़े पंद्रह में से माइनस करेंगे अट्ठारह को। तो पहले इसे सॉल्व करेंगे, पंद्रह दूनी तीस और एक इकतीस बटे दो हो जाएगा माइनस अट्ठारह। ओके, अब फिर से तिरछी गुणा, इकतीस एज it is, अट्ठारह दूनी छत्तीस माइनस का माइनस बटे दो, छत्तीस में से इकतीस गया तो माइनस पाँच बटे दो। ठीक है, दो से पाँच को भाग कर लेते हैं। देखो ऐसे दो से पाँच को भाग करो, दो दूनी चार, पाँच में से चार गया तो एक। अब हम इसे लिखेंगे इस तरह से, दो सही एक बटे दो, जो शेष है वो ऊपर, जो हमेशा डेनोमिनेटर होता है वो हमेशा सेम रहता है, और ये वाला टू आ जाएगा इधर। तो हमें मिला डी बराबर माइनस दो सही एक बटे दो, और एल है हमारा माइनस फोर्टी सेवन। ओके, अब फॉर्मूला लगा देंगे ए एन बराबर ए प्लस ब्रैकेट में N minus one D. Okay, तो ए एन हमारा है क्या, माइनस फोर्टी सेवन, उसे यहाँ लिख देंगे। ए है हमारा अट्ठारह, ठीक है, plus N minus one, because N हम फाइंड कर रहे हैं यहाँ पर, और डी है हमारा माइनस पाँच बटे दो। ओके, माइनस फोर्टी सेवन, अट्ठारह का पक्षांतरण किया तो यहाँ प्लस का था तो यहाँ माइनस का। ओके, माइनस माइनस प्लस होता है तो फोर्टी सेवन और अट्ठारह को प्लस करेंगे तो हमें मिलेगा सिक्सटी फाइव। माइनस इसलिए क्योंकि बड़ा नंबर माइनस का है, इसलिए यहाँ माइनस आएगा। एन माइनस वन ब्रैकेट में माइनस फाइव बाय टू। अब पाँच बटे दो का पक्षांतरण करेंगे, यहाँ पर ये गुणा हो रहा है तो इस तरफ जाएगा तो ये भाग हो जाएगा, मीन्स उल्टा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर माइनस पाँच बटे दो है, इसका पक्षांतरण करेंगे तो ये माइनस दो बटे पाँच हो जाएगा, ठीक है, बराबर एन माइनस वन। अब यहाँ पे देखिए माइनस से माइनस कट, ओके, बीच में गुणा है तो तिरछा कट सकता है, ओके। तो पाँच से पैंसठ को यदि हम काटेंगे या भाग करेंगे तो हमें मिलेगा तेरह और ये वाला दो यहाँ आ जाएगा, ठीक है। आप इसको दोबारा समझिए, ये माइनस पाँच बटे दो है, इसका हमने पक्षांतरण किया तो जब बटे की संख्या होती है यदि उसका पक्षांतरण करते हैं तो वो उल्टी हो जाती है। यहाँ पे माइनस पाँच बटे दो था, इस तरफ गए तो दो बटे पाँच हो गया, ओके। माइनस से माइनस कट, अब बीच में गुणा है तो तिरछा कट सकता है, तो पाँच से पैंसठ को यदि भाग करेंगे तो हमें मिलेगा तेरह और गुणा दो, तो तेरह दूनी छब्बीस, माइनस वन का पक्षांतरण करेंगे प्लस वन, ठीक है, थोड़ा ऊपर ले लेती हूँ, प्लस वन, तो छब्बीस और एक हो गया सत्ताईस, यानी कि हमारे इसमें पदों की संख्या होगी सत्ताईस। तो मिलते हैं अगले क्वेश्चन के साथ अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।